स्टूडेंट्स, आज हम यहाँ पर हिंदी का एक प्रोजेक्ट डिस्कस करने वाले हैं। हिंदी के प्रोजेक्ट का नाम है वनस्पति दादरा और नगर हवेली। यहाँ पर हमने कुछ पेड़ों की सूची बनानी है कि दादरा और नगर हवेली में कौन-कौन से पेड़ पाए जाते हैं और उनके महत्व के बारे में भी बताना है। पेड़ पौधों के महत्व पर पाँच छः पंक्तियाँ भी लिखनी है और इसके साथ ही आम, केला और नारियल के पेड़ों में से एक चित्र बनाना है। ठीक है, तो चलिए हम दादरा और नगर हवेली में कौन-कौन से पेड़ पाए जाते हैं उसकी एक सूची बनाते हैं। वैसे तो दादरा और नगर हवेली में बहुत सारी वनस्पतियाँ पाई जाती हैं, लेकिन उनमें से कुछ मेन है वही हम यहाँ पर आज डिस्कस करेंगे। उनमें से मेन है पहला शीशम, दूसरा टीक और तीसरा खैर। तो चलिए हम इन तीनों की इम्पोर्टेंस के बारे में पढ़ लेते हैं। पहला है खैर। खैर की क्या इंपॉर्टेंस है? इसके हीर की लकड़ी भूरे रंग की होती है, घुनती नहीं और घर तथा खेती के औजार बनाने के काम में आती है। बबूल की तरह इसमें भी एक प्रकार का गोंद निकलता है और बड़े काम का होता है। इस वृक्ष की लकड़ी के टुकड़ों को उबालकर निकाला और जमाया हुआ रस जो पान के चूने के साथ लगाकर खाया जाता है। दूसरी आती है शीशम। शीशम या हम इसके दालबेरगिया सीसो भी बोलते हैं। भारतीय उपमहाद्वीप का एक वृक्ष है। इसकी लकड़ी फर्नीचर एवं इमारती लकड़ी के लिए बहुत ही उपयुक्त होती है। इसके बाद आता है टीक। तो इसकी क्या इंपॉर्टेंस है? सागवान भी बोलते हैं टीक को, ठीक है। सागवान को संस्कृत में शाक कहते हैं। वर्बीनेसी कुल का यह वृहत पर्णपाती वृक्ष है। यह शाखा और शिखर पर ताज ऐसा चारों तरफ फैला हुआ होता है, that means कि बहुत ज़्यादा भरा हुआ पेड़ होता है। सागवान भारत, बर्मा और थाईलैंड का देशज है और फिलीपाइन द्वीप, जावा और मलाया प्रायद्वीप में भी पाया जाता है। तो उम्मीद है आपको इतनी इन्फॉर्मेशन बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो इसी तरह के और भी प्रोजेक्ट्स आपको चाहिए तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। और इसके साथ ही इसमें आपने एक पेड़ बनाना है, केले का, आम का या नारियल का, तो आप कोई सा भी पेड़ बना सकते हैं। यहाँ पर मैं जो आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो है नारियल का पेड़, यस, कोकोनट ट्री। तो आप इसी तरह से एक कोई भी पिक्चर रेडी कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट के लिए, कोई सा भी आम का पेड़, केले का पेड़ या फिर जो भी आपको इजी लगता है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद में आया होगा। Don't forget to like and subscribe. Thank you so much. Bye bye.